शिव समा रहे मुझ में और मैं शून्य हो रहा हूँ। जय बोले दोस्तों, भोलेनाथ सबके साथ। तो गुरु भाई के चार सौ चालीस वोल्ट Current Affairs इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। तो दोस्तों आज दिनांक एक September 2022 के महत्वपूर्ण Current Affairs डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं गुरु भाई के जानदार जबरदस्त जिंदाबाद लाजवाब एक September 2022 के महत्वपूर्ण Current Affairs दोस्तों। तो दोस्तों हाल ही में इकतीस अगस्त को मलेशियन स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया गया। तो दोस्तों 31 अगस्त 2022 को मलेशिया देश ने अपना सिक्सटी फिफ्थ यानी कि पैंसठवां इंडिपेंडेंस स्वतंत्रता दिवस मनाया। तो दोस्तों हाल ही में 31 अगस्त को मलेशिया ने स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया गया। मलेशिया की राजधानी है कुआलालंपुर, यहाँ की करेंसी है मलेशियन रिंगट। तो दोस्तों हाल ही में 31 अगस्त 2022 को मलेशिया देश ने पैंसठवां इंडिपेंडेंस डे के रूप में मनाया गया। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो हाल ही में भारत में पश्चिम बंगाल राज्य में दुनिया का सबसे बड़ा धार्मिक स्मारक बनेगा। तो दोस्तों पश्चिम बंगाल में टेम्पल ऑफ वैदिक तारामंडल की स्थापना की जाएगी। तो टेम्पल ऑफ प्लानिटेरियम की स्थापना पश्चिम बंगाल में की जाएगी। तो पश्चिम बंगाल के मायापुर में बनाया जा रहा है दुनिया का सबसे बड़ा धार्मिक स्मारक दोस्तों। तो दोस्तों मायापुर के नादिया जिले में भारत के यानी कि दुनिया के सबसे बड़े धार्मिक स्मारक बनाया जा रहा है दोस्तों। तो दोस्तों इस्कॉन यानी कि international society of Krishna consciousness का हेडक्वार्टर भी होगा दोस्तों, इस्कॉन का हेडक्वार्टर होगा यह। तो दोस्तों टेम्पल ऑफ प्लानिटेरियम के रूप में इस्कॉन का हेडक्वार्टर भी बनाया जाएगा यह। और दोस्तों 2010 से बनाना शुरू किया गया था और यह 2024 तक बन जाएगा, ऐसी घोषणा अभी पश्चिम बंगाल में की गई थी। तो दोस्तों हाल ही में भारत में पश्चिम बंगाल राज्य में दुनिया के सबसे बड़े धार्मिक स्मारक बनाने जाने की घोषणा की है दोस्तों। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में इंडियन बैंकिंग इन रेट्रो रेट्रोस्पेक्ट्स नामक पुस्तक को डॉक्टर आशुतोष राराविकार जी ने लिखा है। तो दोस्तों Indian banking in retrospect 75 years of independence नामक पुस्तक को डॉक्टर आशुतोष राराविकार जी ने लिखा है दोस्तों। तो दोस्तों आरबीआई के आर्थिक और नीति अनुसंधान विभाग के डायरेक्टर डॉक्टर आशुतोष राराविकार जी ने Indian banking in retrospects 75 years of independence नामक पुस्तक को डॉक्टर आशुतोष राराविकार जी ने लिखा है। तो दोस्तों और प्रधानमंत्री के इकोनॉमिक एडवाइजर कमेटी के अध्यक्ष विवेक देवरॉय जी ने इस पुस्तक का Introduction यानी कि प्रस्तावना लिखा है। तो दोस्तों हाल ही में इंडियन बैंकिंग इन रेट्रोस्पेक्ट्स नामक पुस्तक को डॉक्टर आशुतोष राराविकार जी ने लिखा है दोस्तों। नेक्स्ट पेज चलते हैं। तो हाल ही में भारत का पहला वर्चुअल स्कूल अरविंद केजरीवाल जी ने लॉन्च किया गया। तो दोस्तों दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी ने भारत के पहले वर्चुअल स्कूल का आयोजन किया गया, उद्घाटन किया गया। और दोस्तों यह वर्चुअल स्कूल कक्षा नौवीं से लेके बारहवीं तक के लिए है। इसमें ऑनलाइन क्लासेस होंगी और रिकॉर्डेड लेक्चर्स भी होंगे दोस्तों इसमें। तो दोस्तों हाल ही में भारत का पहला वर्चुअल स्कूल अरविंद केजरीवाल जी ने दिल्ली में लॉन्च किया गया दोस्तों। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो हाल ही में भारतीय रेलवे ने वाटर वेपर को पीने योग्य पानी में बदलने के लिए मुंबई रेलवे स्टेशन पर मेघदूत नामक मशीनें स्थापित की। तो दोस्तों, भारतीय रेलवे ने दादर, ठाणे और मुंबई के अन्य स्टेशन पर मेघदूत मशीनें इंस्टॉल की है। तो दोस्तों, हवा में जो वाटर वेपर है उसको ड्रिंकेबल वाटर में कन्वर्ट करना चाहती है यह मेघदूत मशीनें। और दोस्तों, पाँच साल के लिए मेघदूत मशीनों को स्थापित किया गया। तो मैत्री एक्वेटिक प्राइवेट लिमिटेड को यह कॉन्ट्रैक्ट दिया गया है दोस्तों मेघदूत यह मशीनें बनाने का, जो कि वाटर वेपर को पीने योग्य पानी में बदल दे। तो दोस्तों, हाल ही में भारतीय रेलवे ने वाटर वेपर को पीने योग्य पानी में बदलने के लिए मुंबई के दादर, ठाणे और मुंबई के अन्य स्टेशनों पर मेघदूत नामक मशीनें स्थापित की है। दोस्तों, नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में रिलायंस इंडस्ट्रीज़ ने गुजरात राज्य में भारत का पहला और दुनिया का सबसे बड़ा कार्बन फाइबर प्लांट का स्थापित करने की घोषणा की। तो दोस्तों, गुजरात के हजीरा में रिलायंस इंडस्ट्रीज़ ने गुजरात राज्य में भारत का पहला और दुनिया का सबसे बड़ा कार्बन फाइबर प्लांट को स्थापित करने की घोषणा की है। तो दोस्तों, इस प्लांट की कैपेसिटी क्या होगी? बीस हज़ार मिलियन टन पर ईयर दोस्तों इसकी कैपेसिटी होंगी यह प्लांट की। और 2025 तक पहला चरण इस प्लांट का पूरा हो जाएगा। और कार्बन फाइबर यह हाई कंडक्टिविटी वाला एक उच्च पदार्थ है, यह स्टील का अल्टरनेटिव भी है दोस्तों। तो दोस्तों, हाल ही में रिलायंस इंडस्ट्रीज़ ने गुजरात राज्य में भारत का पहला और दुनिया का सबसे बड़ा कार्बन फाइबर प्लांट को स्थापित करने की घोषणा की है। दोस्तों, नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में फेमस इकोनॉमिस्ट और प्लानिंग कमीशन के एक्स मेंबर अभिजीत सेन जी का निधन हुआ। तो दोस्तों, भारत के पूर्व कृषि अर्थशास्त्री अभिजीत सेन जी का निधन हुआ और 2004 से लेकर 2014 तक योजना आयोग के सदस्य भी रह चुके हैं दोस्तों अभिजीत सेन जी। और 2010 में सार्वजनिक सेवाओं के लिए इन्होंने पद्म भूषण भी जीता था दोस्तों। तो दोस्तों, हाल ही में फेमस इकोनॉमिस्ट और प्लानिंग कमीशन के एक्स मेंबर अभिजीत सेन जी का निधन हुआ है दोस्तों। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में थाईलैंड में भारत के नेक्स्ट एम्बेसडर यानी कि राजदूत के रूप में नागेश सिंह जी को नियुक्त किया गया। तो दोस्तों, सुचित्रा दुर्रई जी की जगह पर नागेश सिंह जी को थाईलैंड में भारत के नेक्स्ट एम्बेसडर के रूप में चुना गया है दोस्तों। तो दोस्तों, हाल ही में थाईलैंड में भारत के अगले राजदूत के रूप में नागेश सिंह जी को चुना गया, नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो हाल ही में अनुराग शर्मा जी को treasurer of Commonwealth Parliamentary Association के रूप में नियुक्त किया गया। तो दोस्तों, हाल ही में कनाडा में अनुराग शर्मा जी को treasurer of Commonwealth Parliamentary Association के रूप में नियुक्त किया गया। तो दोस्तों, हाल ही में अनुराग शर्मा जी को कोषाध्यक्ष ऑफ कॉमनवेल्थ पार्लियामेंट्री एसोसिएशन के रूप में नियुक्त किया गया। तो दोस्तों, पचपन कंट्री के रिप्रेजेंटेटिव भी मौजूद थे दोस्तों इस कॉमनवेल्थ पार्लियामेंट्री एसोसिएशन में। तो झांसी ललित ललितपुर संसदीय क्षेत्र के सांसद अनुराग शर्मा जी को treasurer of Commonwealth Parliamentary Association के रूप में नियुक्त किया गया। और भारत के चार रिप्रेजेंटेटिव होते हैं दोस्तों इस कॉमनवेल्थ पार्लियामेंट्री एसोसिएशन में। तो दोस्तों, हाल ही में अनुराग शर्मा जी को treasurer of Commonwealth Parliamentary Association के रूप में नियुक्त किया गया है दोस्तों। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में द सोवियत यूनियन के पूर्व प्रेसिडेंट मिखाइल बो-, गोर्बाचेव जी का निधन हुआ। तो दोस्तों, यूएसएसआर के एक्स प्रेसिडेंट, एक्स राष्ट्रपति मिखाइल बोर्गाविच जी का हाल ही में निधन हुआ। तो दोस्तों 91 साल की उम्र में राष्ट्रपति मिखाइल गोर्बाचेव जी का निधन हुआ। तो दोस्तों यूएसएसआर के लास्ट नेता थे दोस्तों यह मिखाइल गोर्बाचेव जी और 1990 के नोबेल पीस प्राइज़ भी दिया गया था दोस्तों मिखाइल गोर्बाचेव जी को। तो दोस्तों हाल ही में यूएसएसआर के लास्ट नेता द सोवियत यूनियन के पूर्व राष्ट्रपति मिखाइल गोर्बाचेव जी का निधन हुआ 91 साल की उम्र में। तो दोस्तों यह थे 1 September 2022 के महत्वपूर्ण Current Affairs. दोस्तों आज अपन क्या पढ़े उसकी एक बार रिवीजन कर लेते हैं। तो हाल ही में 31 अगस्त को मलेशियन स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया गया। हाल ही में भारत में पश्चिम बंगाल राज्य में दुनिया का सबसे बड़ा धार्मिक स्मारक बनेगा। हाल ही में Indian banking in retrospects of independence नामक पुस्तक को डॉक्टर आशुतोष राराविकार जी ने लिखा। हाल ही में भारत के पहले वर्चुअल स्कूल का उद्घाटन लॉन्च अरविंद केजरीवाल जी ने किया। हाल ही में भारतीय रेलवे ने वाटर वेपर को पीने योग्य पानी में बदलने के लिए मुंबई रेलवे स्टेशन पर मेघदूत नामक मशीनें स्थापित की। और दोस्तों हाल ही में रिलायंस इंडस्ट्रीज़ ने गुजरात राज्य में भारत का पहला और दुनिया का सबसे बड़ा कार्बन फाइबर प्लांट को स्थापित करने की घोषणा की। हाल ही में फेमस इकोनॉमिस्ट और प्लानिंग कमीशन के एक्स मेंबर अभिजीत जैन जी का निधन हुआ। हाल ही में थाईलैंड में भारत के नेक्स्ट एम्बेसडर यानी कि राजदूत के रूप में नागेश सिंह जी को चुना गया। और दोस्तों हाल ही में अनुराग शर्मा जी को treasurer of Commonwealth parliamentary association के रूप में नियुक्त किया गया। और दोस्तों हाल ही में द सोवियत यूनियन के पूर्व राष्ट्रपति मिखाइल गोर्बाचेव जी का निधन हुआ। तो दोस्तों यह थे 1 September 2022 के महत्वपूर्ण Current Affairs. आशा करता हूँ आपको पसंद आए होंगे। अगर पसंद आए होंगे तो दोस्तों लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए। और दोस्तों ऐसे ही day to day current affair classes, उनकी रिवीजन क्लासेस और generalknowledge क्लासेस पाने के लिए गुरु भाई के 440 वोल्ट Current Affairs इस चैनल को फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और one liner current affairs PDF पाने के लिए हमारे TELEGRAM CHANNEL को फॉलो कीजिए। Link is in the description box below. This is Guru भाई साइनिंग ऑफ। जय शंकर महाराज दोस्तों, जय बोले।